नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप सब? मैं आशुतोष आपके लिए लेके आया हूँ नेशनल सीड की बासठ चालीस धान, जो कि आप देख पा रहे हैं एक एकड़ के प्लॉट में दो पैकेट यहाँ पे बासठ चालीस धान नेशनल सीड का लगा हुआ है, जो कि ग्राम बेलपेट सिवनी के नजदीकी ग्राम में बलराम पटेल जी के खेतों में लगा हुआ है, जो कि एक जाने माने अच्छे बड़े किसान माने जाते हैं अपने एरिया के। और इन्होंने अपने एक एकड़ के इस प्लॉट में दो पैकेट बासठ चालीस धान को लगाया हुआ है, जो कि आप देख पा रहे हैं। अभी फिलहाल ये जो धान है ना अपनी मैक्सिमम हाइट पे आ चुकी है और ये इसमें कुछ ही दिनों में बालें और अपनी जो धान है वो निकलने वाली है। तो आज इस कंडीशन में हम आपको बासठ चालीस धान से मिलवाने वाले हैं और बताने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या क्वालिटीज मिल जाती है और आपको ये धान क्यों लगाना चाहिए, ये धान क्यों बेस्ट है, जो भी है इसकी सारी क्वालिटीज और इसके बारे में जो भी चीजें हैं वो सारी हम आपको एक्सप्लेन करवाने वाले हैं। साथ ही एक चीज और बता दें, अगर आप भारत में सबसे स्वादिष्ट और सबसे सेंटेड धान अगर ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पे ना इस वीडियो में आपका आंसर मिलने वाला है, क्योंकि ये जो धान है नेशनल सीड की बासठ चालीस, ये ना सबसे ज्यादा स्वादिष्ट और सबसे सेंटेड धान के नाम से जानी जाती है। तो आइए इस धान की एक एक चीज से आपको रूबरू करवाता हूँ। करवाता हूँ। आइए अब बढ़ते हैं बासठ चालीस धान की विशेषताओं की तरफ। तो सबसे पहले इसकी जो मुख्य विशेषता है वो बता दूं आपको, जो कि ये जो धान है ना भारत की सबसे स्वादिष्ट धान के कारण जानी जाती है। इसमें आपको मीडियम साइज का दाना मिलेगा, जिसमें ना बहुत ही शानदार यहाँ पे स्वाद मिलने वाला है आपको। साथ ही साथ ये ना बहुत ही सेंटेड धान मिलने वाली है। अब आइए बताता हूँ इसकी पहली विशेषता, जो कि है इसमें ना अट्ठाईस से तीस कल्ले देखने के लिए मिल जाते हैं एक पौधे पे। आइए आपको प्रैक्टिकली ना मैं चेक भी करवा देता हूँ। देख सकते हैं आप ये यहाँ पे ये आप इसमें गिनवाता हूँ मैं कितने कल्ले हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस। चौंतीस कल्ले हमें यहाँ एक पौधे में देखने के लिए मिले हैं। जनरली यहाँ पे अट्ठाईस से तीस कल्ले हमें हर एक पौधे में इजीली देखने के लिए मिल जाते हैं। अब बढ़ते हैं इस धान की अगली विशेषता की ओर, जो कि ना इसका आप कलर देख पा रहे हैं, काफी हरा भरा कलर आता है यहाँ पे, बहुत ही ज्यादा हरे यहाँ पे पत्तियां रहती है इस धान की, क्योंकि यहाँ पे जो धान बासठ चालीस धान है ना हमारे, इसमें क्लोरोफिल की मात्रा बहुत अत्यधिक पाई जाती है, जिसके कारण हमें बहुत ही हरी भरी पत्तियां मिलती हैं और इसी के कारण ना हमें जो धाने हो जाते हैं हमारे धान के बहुत ही अच्छे और शानदार क्वालिटी में निकल के आते हैं और जिसमें हमें बहुत ही अच्छा से, अ, स्वाद भी मिलता है, साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा सेंटेड हो जाती है धान। जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, ये प्रॉपर खेत पूरा मेरे पीछे का एक एकड़ का इस प्लॉट में काफ़ी ज़्यादा हरी भरी पत्तियां मिल रही हैं इस धान की, क्योंकि यहाँ पे बासठ चालीस धान लगी हुई है जिसमें क्लोरोफिल की मात्रा बहुत अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है।
अब बढ़ते हैं अगली विशेषता की ओर, बासठ चालीस धान की। तो आप देख ही पा रहे हैं यहाँ पे जो हमारी धान लगी हुई है और इसकी जो हाइट है दो से ढाई फीट की है। जी हाँ, जो बासठ चालीस धान है नेशनल सीड की, उसकी जो मैक्सिमम हाइट है ना दो से ढाई फीट तक जाती है, जिसके कारण हमारा पौधा गिरता नहीं है ईजिली और हमें यील्ड अच्छा मिल जाता है। अब देख ही पा रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल भी हमारे पौधे गिरे नहीं है, मैक्सिमम हाइट में हमारी धान है यहाँ पे जो कि दो से ढाई फीट है। अब आपको प्रैक्टिकली मैं एक बार यहाँ पे चेक करके भी दिखा देता हूँ, नाप के ये टेप है मेरे पास और मैं प्लॉट पे खड़ा ही हूँ, तो ये सब चीज़ें हमारे लिए ईजी हो पा रही है। अब चेक करवाता हूँ मैं, ये देख सकते हैं आप, ये सवा दो फीट करीब यहाँ पे हाइट निकल के आई है हमारी इस पौधे की, ये देख सकते हैं आप। तो इस कारण से हमारे पौधे गिरते नहीं है, यील्ड अच्छा मिलता है। तो ये हमारी एक और विशेषता है नेशनल सीड की बासठ चालीस धान की। अब बढ़ते हैं बासठ चालीस धान की अगली विशेषता की ओर, जो कि ना यहाँ पे इस धान की जो बालें हैं वो काफ़ी लंबी और काफ़ी ज़्यादा दाने वाली आती है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी फिलहाल ये सत्तर दिन की पौधे हुए हैं हमारे, जहाँ पे हमारी बालें निकलना चालू हुई है और जिसमें कुछ इस तरह से हमारी काफ़ी लंबी लंबी बालें निकल के आई है। और ये देख पा रहे हैं आप कितनी लंबी लंबी यहाँ पे बालें हैं और इसमें आपको ईजी से ईजी, मतलब बहुत ही गिरी कंडीशन में ना आपको 300 से साढ़े तीन सौ दाने बहुत ही इजीली मिलेंगे एक बालों के अंदर। देख पा रहे हैं आप ये इस तरह से। और ये जो बालें हैं ना काफ़ी सुगंधित दाने निकाल के देती है और यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छा टेस्ट मिल जाता है इस धान का, जो कि आप देख ही पा रहे हैं फिलहाल मेरे हाथ में है। बहुत ही लंबी बालें हैं यहाँ पे और यहाँ पे 300 से साढ़े तीन सौ करीब दाने हमारे बहुत ही ईजिली यहाँ पे निकलेंगे। तो किसान भाइयों, ये देखा आपने नेशनल सीड की बासठ चालीस धान की विशेषताएं, जो कि अपनी सेंटेड दान और काफ़ी स्वादिष्ट दानों के कारण जानी जाती है। देख पा रहे हैं आप, ये लंबी लंबी बालें यहाँ पे निकल के आई हैं और बहुत ही स्वादिष्ट दाने यहाँ पे हमें मिलने वाले हैं। अब इस वीडियो में तो आपने देखा, फिलहाल ये जो धान थी ना सत्तर दिन के करीब के यहाँ पे पौधे हुए थे अपने। हाँ, इसमें बालें निकलना अभी तो चालू हुई है, बट ये जो धान है इसकी पकने की मैक्सिमम अवधि 120 से 125 दिन की है। जब ये 120 से 125 दिन में प्रॉपर पक के तैयार हो जाएगी और हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाएगी तो हमें कितना यील्ड यहाँ पे मिलने मिलेगा और कितना उस टाइम पे मिला है, वो सारी चीज़ें हम अगले वीडियो में आपको चेक करवाएंगे। साथ ही बताएंगे कि ये किस तरह से सुगंधित, कितने सुगंधित यहाँ पे हमें दाने मिले हैं और हमारे खाने में टेस्ट कितना अच्छा निकल के आया इस बासठ चालीस धान का। तो बने रहिएगा वीडियो में, अगले वीडियो में हम जरूर चेक करवाएंगे कि हमें बासठ चालीस धान का कितना यील्ड मिला है और इस धान ने हमारी जो विशेषताएं हैं उसमें कितना खरा उतरी है, वो सारी चीज़ें हम मिलवाएंगे अगले वीडियो में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं हूं आशुतोष, ऐसे ही मिलवाते रहूंगा और नई नई वैरायटियों से। तब तक के लिए धन्यवाद।